असलाम आलेकुम तो कैसे हो मेरे भाई लोग ठीक हो उम्मित करता हूँ सब लोग अच्छे से खेरियासे और बढ़ियास होंगे तो आज हम बात करने वाले हैं गौर्णमेंट के तरफ से जो है आपडेट आया है उसमें उन्होंने कहा है वार्निंग दिया है ये वार्निंग उनके लिए है जो सौधी अरम में सौधी के नाम से यहाँ पर दुकान खोल कर याणि दुकान खोल कर बिजनस करते हैं जैसे आप लोग को पता होगा बहुत सारे आजनभी हमारे गैर मुलकी भाई लोग हैं जो सौधी अरब में दुकान खोल कर सौधी के नाम पे बिजनस करते हैं आपको एक महिन्ने में साल भर में 4,000, 5,000, 10,000, 20,000 मतलब जो भी उन से इत्वाक किये हैं कि हम आपको इतने महिन्ने में इतना देंगे और बाकी जो हमारा बचेगा हम अपना रखेंगे ठीक है इसी पर गॉर्मेंट ने वारिणिग दिया है 16 फरवरी तक का last time उन्होंने दिया है उन्होंने कहा है कि जो भी गैर मुलकी यहाँ पर सौधी के नाम से बिजनस करते हैं वो अपने बिजनस को जो है यहाँ के जो है रूल कानून गौर्मेंट का जो है रूल कानून मनिश्टरी का जो रूल कानून है उसके मुताबिक कर ले यानि ठीक कर ले नहीं तो आगे चल कर अगर वो लोग पकड़े जाते हैं उन्होंने वार्निंग दिया 16 फरवरी तक अपना काम को ठीक कर ले अच्छा कर ले जो भी इदर गौर्मेंट के मुताबिक नहीं तो अगर उलंगन करने पर अगर वो लोग पकड़े जाते हैं तो उनके उपर पाँच मिलियोन रियाल का फाइन लगेगा और उनको जेल होगा और साइध हो सकता है उनको सौधी से हमेशा के लिए डिपोर्ट कर दिया जाएगा यानि उनको दुबारा सौधी अर्बिया में एंटी नहीं करने दिया जाएगा उनको ब्लोग कर दिया जाएगा तो हमारे जो भी भाई लोग यहां पर काम करते हैं आप लोग अगर दुकान में कहीं पर भी तो आप लोगों के लिए 16 फरवरी तक का टाइम है आप लोग अपने काम को ठीक कर लो नहीं तो आप लोगों के लिए आगे चल कर बहुत सारे समस्या का सामना करना पड़ सकता है और आपको सौधी अरब से डिपोर्ट भी कर दिया जा सकता है उसके बाद हमारे बहुत से भाई लोग परिसान है जो यहां आमिल मंजली का काम करते हैं और ड्रैबरी का काम करते हैं बहुत से भाई लोग परसान है कि भाई हम भी यहां पर अपना गाड़ी लिए हुए है या ड्रैबरी का काम करते हैं यानि भाड़ाड़ा मारते हैं इधर उदर वो लोग भी परिशान है कि भाई लोग हम लोगों के लिए भी है तो भाई आप लोगों के लिए नहीं है आपका काम ऐसे धन्दा पानी हमेशा के लिए इसे चलता ही रहेगा लेकिन आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखना है जैसे आप लोग कहीं पर गाड़ी लेकर जा रहे हो तो अंजान आदमी को ना बैठाना अगर अंजान आदमी को बइठा रहे हो तो उससे जो है उसका नाम पता अडरेस जरूर पुछ लेना ताकि आप से कोई आगे पुलिस वाला अगर रोक कर पूश्टा भी है कि जो है ये कवन है चेकिन करने के लिए कहीं आप भाड़ा तो नहीं मार रहे हो तो आप उसका जो है नाम पता बता दो उसको विश्वास दिला दो पुलिस वाले को कि हम जो है भाड़ा नहीं मार रहे ह हमारा दोस्त है हम इसको जो है कहीं पर छोड़ने जा रहे हैं अगर आप लोग अंजान आदमी को बैठाते हो तो अगर आप लोग अपने दोस्त वगएरा को बैठाते हो कहीं पर अपने एरिये के आदमी को तो उसको तो आप लोग जानते ही होगे उसका नाम पता बता दो फ गवर्मेंट ने 16 फरवरी तक का लाइश टाइम दिया है कि अपना धन्दा पानी यहां के कानून यारे मनिश्टरी के काइदे कानून रूल से कर ले नित उनके लिए आगे चलके दिक्कत हो सकता है अगर वो पकड़े जाएंगे तो उनको सौधी अरब से हो सकता डिपोर्ट नहीं है अगर हम लोग बाहर देश में रह रहे हैं खाली साओधे में ही नहीं अगर कहीं भी बाहर कंट्री में रह रहे हैं और वहां पर जो है हमने वैक्सीन का दूसरा डोज ले चुके हैं और हमको जो है इंडिया जाना है तो हम PCR टेस्ट कराने की जुरुरत नहीं है हम जा सकते हैं PCR टेस्ट के जगह पे हमको क्या करना है अपना सर्टिफिकेट जो हम कराउना का वेक्सीन लगवाए हुए उसका नाम वगारा वही वहां पर सम्मिट करना रहेगा हमको PCR टेस्ट कराने के जुरुरत नहीं है अगर हम लोग कहीं भी किसी भी कंट्री में रह रह तो खाली साओधी में ही नहीं कहीं पर भी अगर आप लोग रह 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 आपको इंडिया में जाना है तो आपको PCR टेस्ट कराने की ज़रुरत नहीं पड़ेगा आज 14 फरवरी है आज से कानूर लागू हो गया है तो भाई लोग आज के लिए बस इतना ही अगर और भी कुछ चाहे गौर्मेंट के तरफ से अपड़ेट आता है तो हम इंसालगा आप लोगों को बताएंगे जरूर अगर आप लोगों को हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोगों से छिटा सा रिक्ष्ट है आप लोग हमारे चैनल को लाइक सस्क्राइब कमींड जरू करना म मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक लिए अल्ला आफिस जाहिन जय भारत